तो दोस्तों KLD CLASSES में आप सभी का स्वागत है। आपको पता होगा कि एक रिपोर्ट आज जारी की गई जिसका नाम है ease of dioing business. इसके बारे में हम बात करेंगे कि ये जो डाटा है कौन जारी करता है और क्यों जारी करता है, इसमें जो भारत देश है उसका क्या रैंकिंग है या कौन सा स्थान है इस वर्ष, पिछले साल कौन सा स्थान था जिससे इस साल भारत की स्थिति कहा गया है कि सही हो गई है, और यहाँ पे पाकिस्तान भी जो देश है उसकी भी स्थिति सुधरी है, कौन सा देश प्रथम स्थान पे है, यहाँ तक कि आपको पहला और दूसरा तीसरा तक आपको पता होना चाहिए। उसके बाद भारत देश और जो पड़ोसी देश हैं उनके बारे में भी बताना होना चाहिए, क्योंकि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है रैंकिंग से लेके एक क्वेश्चन जरूर आता है कि ये जो डाटा निकाला गया कौन निकालता है या कौन जारी करता है, या कह, कह सकते हैं कि किस देश का पहला स्थान या भारत का स्थान कौन सा रहा, इसके बारे में हम पूरी डिटेल के साथ जान मैं कह सकते हैं इसमें बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस जो कह सकते हैं कि डाटा का क्या नाम है, तो इस डाटा का नाम है ease of doing, ease of कह सकते हैं कि डूइंग बिजनेस। कहने का मतलब कि आपके यहाँ आपके अपने देश या कह सकते हैं कि आपका जो देश है या कोई भी शहर होगा वहाँ पे बिजनेस का क्या माहौल है, कैसे कर सकते हैं कि जो बाहर बाहरी कह सकते हैं कि निवेशक आ रहे हैं या यहीं के लोग कह सकते हैं कि क्या किस प्रकार से बिजनेस उनको करने में आसानी होगी, इसके बारे में हम बात करेंगे कि किस उद्देश्य पे ये कह सकते हैं कि डाटा निकाला जाता है, क्योंकि वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ease of dioing business कौन जारी करता है इस डाटा को, तो विश्व बैंक डब्ल्यू बी कह सकते हैं कि विश्व बैंक जो होता है ये जारी करता है डाटा, और इसमें अब की बार एक सौ नब्बे देश इसमें पार्टिसिपेट हुए थे, एक सौ नब्बे देशों का जारी कह सकते हैं कि डाटा किया गया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कौन से देश को पहला स्थान मिला है और दूसरा, यहाँ तक कि हम चार तक बात करेंगे, उसके बाद भारत और पाकिस्तान देश के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि पहले स्थान पे आपका फर्स्ट नंबर पे, देखिए मैं इस तरह से लिख दे रहा हूँ, फर्स्ट नंबर पे आपका है न्यूजीलैंड देश, जो आप कह सकते हैं कि न्यूजीलैंड जो देश है उसको पहला स्थान मिला है। वहीं सेकंड स्थान पे अब की बार कह सकते हैं कि सिंगापुर जो मिला है, सिंगापुर को मिला है। थर्ड स्थान या तीसरा स्थान अब की बार का हांगकांग, जो कह सकते हैं कि अभी हमने बात किया था हांगकांग देश के बारे में बहुत विस्तार से कि चीन और हांगकांग के बारे में क्या विवाद है, इस पर हमने वीडियो अपलोड किया, आप देख सकते हैं कि वहाँ पे जो कह सकते हैं कन्फ्लिक्ट हो रहा है वो क्यों हो रहा है, इसके बारे में बात हमने किया था। इसके बाद बात करते हैं कि जो चौथा देश है, चौथे नंबर पे है वो डेनमार्क है, कह सकते हैं वो ये कह सकते हैं कि ये चार देश यहाँ पे कह सकते हैं। पहले पे कौन था एक बार आप दोहरा लीजिए, न्यूजीलैंड, दूसरे का या सेकंड स्थान पे सिंगापुर, थर्ड पे आपका हांगकांग और फोर्थ नंबर पे डेनमार्क। ये हो गए ऊपर के कह सकते हैं कि चार देश। इसके बाद भारत के देश के बारे में बात करेंगे और पाकिस्तान। इसके बाद हम बात करेंगे कि क्या कह सकते हैं कि कितने पैमाना या उद्देश्य क्या होता है, इससे क्या पता चलता है कि आपके देश में बिजनेस का क्या माहौल है। देखिए सारा चीज़ें यहाँ पर मैंने लिख रखा है, आप इसे आराम से पढ़ सकते हैं। देखिए यहाँ सब सब पूरा आपको लिखा मिलेगा, लेकिन मैं आपको बस समझा दे रहा हूँ कि क्या मैं कहना जा रहा हूँ, जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं कि भारत का। देखिए क्योंकि मैंने भारत को पहले नहीं समझाया, क्योंकि भारत को मैं पहले पिछले साल की तुलना करूंगा, उसके बाद इस साल का तुलना करूंगा, उसी तरह से पाकिस्तान के दो हज़ार अठारह में क्या रैंकिंग थी और दो हज़ार उन्नीस में क्या रैंकिंग या कौन सा स्थान मिला है। तो पहले सबसे पहले हम इंडिया की बात करते हैं। इंडिया दो हज़ार अठारह में क्या स्थान था, ये भी पूछा जा सकता है कि पिछले साल इंडिया या भारत का स्थान बिजनेस में ईज ऑफ डूइंग में कौन सा स्थान रहा। तो दो हज़ार अठारह में बात किया जाए तो सतहत्तर नंबर का था। उसी तरह से दो हज़ार उन्नीस में कह सकते हैं कि स्थिति थोड़ा सा सुधरी है और चौदह अंक कह सकते हैं कि उछाल के साथ ये तिरसठ नंबर पे आए। तो ये है देखिएगा।
2018 का कितना नंबर पे था? सतहत्तर नंबर। 2000 कह सकते हैं कि 2018 में सतहत्तर नंबर, 2019 में कह सकते हैं कि भारत को तिरसठवां स्थान मिला है। तो आप समझ सकते हैं कि चौदह स्थान भारत अच्छे पोजीशन पे आया। क्यों आया? क्योंकि कहा गया है कि जो मोदी सरकार आई है केंद्र में, कह सकते हैं उसने व्यापार को कह सकते हैं कि आसान बनाया है। जो ज़मीन खरीदने की होता ना कि अभी इसके बारे में बात करेंगे उद्देश्य कैसे बनाया जाता है और कौन से पैमाने लिए जाते हैं जिससे ये निकाला जाता है। तो ये था हमारा भारत का। आप भारत का याद कर लीजिएगा, भले दूसरे देश का याद ना करें। इसके बाद बात करते हैं कि पाकिस्तान जो हमारा भाई पड़ोसी देश है इसके बारे में पता होना चाहिए। तो पाकिस्तान की जहाँ पे हम बात करें 2018 में इसकी जो रैंकिंग थी ये इसका था 136 नंबर का था। 190 देशों में 136 नंबर था ये पिछले साल के बाद 2018 के। 2019 में मैं बात करूँ तो पाकिस्तान का आ गया है 108। ये भी कह सकते हैं कि जैसे भारत चौदह स्थान कह सकते हैं कि सतहत्तर से यहाँ पे सतहत्तर से तिरसठ आया, उसी तरह से पाकिस्तान देश भी एक सौ छत्तीस से एक सौ आठवें स्थान पर। या ये कह सकते हैं कि इसकी भी स्थिति सुधरी है क्योंकि इमरान खान जब से प्रधानमंत्री बने हैं तब से कहा गया कि वहाँ पर भी पाकिस्तान में भी बिजनेस करना अब कह सकते हैं कि जो निवेशक हैं बाहरी या अपने देश के ही होते हैं उनको कह सकते हैं बिजनेस करना या खोलना आसान हो गया। तो ये हो गई, ये कह सकते हैं किसका हो गया, ये भारत कह सकते हैं कि पाकिस्तान का हमने बताया और भारत की बात किया। इसके बाद बात करते हैं कि कितने चीज़ों पे ये कह सकते हैं कि कितने पैमानों पर ये निकाला जाता है। तो कुल दस पैमानों पर निकाला जाता है, दस चीज़ों को देखा जाता है कि आपके देश में क्या स्थिति है। इसके बाद करते हैं कि इससे उद्देश्य क्या होता है। अगर इसका उद्देश्य पूछा जाए कि ये जो ease of dioing business का जो डाटा निकाला जाता है वो किस कह सकते हैं कि क्या करने के लिए निकाला, इससे क्या पता चलता है। तो सबसे पहले होता है कि जो व्यापार होता है या कारोबार होता है, चाहे कोई भी होता है किसी भी देश का, ये सबसे पहले ये पता चलता है कि वहाँ पे कारोबार करना कितना आसान है। इसीलिए जो कंपनी होती है चाहे भारत की हो चाहे किसी भी देश की हो, इसीलिए आप समझ सकते हैं कि भारत के कह सकते हैं कि जो कोई भी बिजनेसमैन होता है वो हर कह सकते हैं कि हर देश में उसकी कंपनियां खुली होती हैं। क्यों? क्योंकि ऐसे पता चलता है कि वहाँ पे ज़मीन लेना या कह सकते हैं कि वहाँ पे सरकार से परमिशन लेना आसान होता है। तो ये सबसे पहले होता है कि वहाँ पे जो कारोबार करना वो आसान होता है। दूसरा होता है कि अगर मान लीजिए आप बिजनेस खोल रहे हैं, जैसे मान लीजिए अब यहाँ से हम लोग जाके अमेरिका में कोई बिजनेस खोल रहे हैं, कोई कंपनी खोल रहे हैं, तो हमें अमेरिका में कोई ज़मीन लेने में कितना आसानी लग रहा है, कितना समय वहाँ पर जो सरकार है वो कितना जल्दी पास कर दे रही है या परमिशन दे रही है या नहीं दे रही है, या कितना पैसा, या इस तरह समझ सकते हैं कि जो कागज़ या कह सकते हैं कि जो हमको पास कराने में कितना समय लग रहा है, ये भी चीज़ होती है। अगर हम बिल्डिंग बना भी रहे हैं तो क्या कितने दिन में, दो साल तीन साल तो नहीं बिल्डिंग लग रहा है बनाने में। तो ये चीज़ होता है कि ये चीज़ निकाला जाता है या इसी चीज़ पे देखा जाता है कि जो हम कारोबार शुरू करना चाहते हैं उसमें कितनी कठिनाइयाँ आ रही हैं, क्या वहाँ की सरकार हमारी सहायता कर रही है या नहीं। अगर वहाँ की सरकार सहायता करती है तो वो कह सकते हैं कि वो देश अच्छे रैंकिंग पे आता है। इसी तरह से भारत की स्थिति और पाकिस्तान देश की स्थिति इस बार दो हज़ार उन्नीस में कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत सुधरी है, क्योंकि यहाँ पर सरकार ने इसके ऊपर ज़्यादा काम किया है और इसको कह सकते हैं आसान बनाने की कोशिश करी है और आगे भी इस तरह से कोशिश करती रहेगी। तो ये थी हमारी आज की सबसे इंपॉर्टेंट और कह सकते हैं कि सरकार का अगली बार 2000 कह सकते हैं कि 20 में टारगेट है, जो अभी कह सकते हैं कि अब की बार कितने पे आया है भारत तिरसठ पे, इसको 50 के अंदर कह सकते हैं कि अंडर 50 के अंदर लाने की कह सकते हैं कोशिश चल रही है, क्योंकि अगर अंडर फिफ्टी तक लाएगा तो और जो विदेशी निवेशक है और भारत देश में आएंगे और अच्छा वैसा कह सकते हैं कि व्यापार का माहौल रहेगा और अधिक कह सकते हैं कि व्यापार हो पाएगा, जिससे और भारत की स्थिति सुधरेगी। तो ये थी हमारी आज की सबसे कह सकते हैं कि important information ease of doing जो बिजनेस है उसके बारे में तो जो रिपोर्ट आया था। इसी तरह से अगर आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन या कोई भी रिपोर्ट के बारे में प्राप्त करना जानकारी तो आज ही KLD CLASSES को Subscribe करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। जो भी कह सकते हैं कि दोस्त कंपटीशन की तैयारी, एसएससी, Railway, कोई भी कह सकते हैं यहाँ पे कर रहे हैं बड़े से बड़े EXAM के लिए ये कह सकते हैं डाटा पूछा जाता है। डायरेक्टली EXAM में पूछ लिया जाता है कि ease of dioing business में भारत का स्थान 2018 में, 2019 में, या कैसे कौन जारी करता है, कितने देशों पर यह डाटा सर्वे निकाला गया, ऐसी चीज़ें EXAM में डायरेक्टली पूछी जाती हैं। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLASSES में धन्यवाद।